Hello friends, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। पढ़ते हैं हिंदी साहित्य के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न। हज़ार क्वेश्चन की जो सीरीज स्टार्ट की है, उसी की अगली सीरीज है। तो बिना देरी करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, विनय पत्रिका किस विधा की रचना है? विनय पत्रिका की विधा बतानी है कि यह किस विधा की रचना है। खंड काव्य है, मुक्तक काव्य है, कहानी है या उपन्यास है। विनय पत्रिका तुलसीदास की प्रसिद्ध रचना है। तो देखते हैं कि इसमें यह किस विधा की रचना है। इसके लिए राइट आंसर बताना है आपको। बताइए राइट आंसर क्या होगा। इसके लिए जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी है, मुक्तक काव्य। विनय पत्रिका मुक्तक काव्य की एक रचना है। बढ़ते हैं वीडियो में अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, तुलसीदास का जीवन काल कब से कब तक माना जाता है? तुलसीदास के जीवन काल के बारे में बताना है आपको कि कब से कब तक माना गया है। ऑप्शन में है सन 1515 से 1618 तक, सन 1526 से 1628 तक, सन 1532 से 1623 तक, सन 1532 से 1632 तक। तो राइट आंसर आपको बताना है इसमें। बताइए राइट आंसर क्या होगा। इसके लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 1532 से 1623 तक। ठीक है, 1532 से 1623 तक के समय को तुलसीदास का जीवन काल माना गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। साहित्यानंद निम्न में से किसकी रचना है? साहित्यानंद के लेखक का नाम बताना है। ऑप्शन है बृजबिहारी लाल, पद्माकर, मतीराम, ग्वालकवि। आंसर बताइए क्या होगा। इसके लिए आपको राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ग्वाल कवि। साहित्यानंद ग्वाल कवि की प्रसिद्ध रचना है। ठीक है, ग्वाल कवि की प्रसिद्ध रचना है साहित्यानंद। इसी क्रम में अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, नील देवी किसकी प्रसिद्ध रचना है? आपको नील देवी के बारे में बताना है कि यह रचना किसके द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन देखते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी, महादेवी वर्मा, माखनलाल चतुर्वेदी या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है, भारतेंदु हरिश्चंद्र। नील देवी भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रसिद्ध रचना है। ठीक है, इसके लिए क्या है right answer? Option D, Neel Devi Bharatendu Harishchandra. अगला प्रश्न है, कायाकल्प की विधा है। आपको कायाकल्प की विधा बतानी है, किस विधा की रचना है। पहले जान लेते हैं कायाकल्प किसकी रचना है। प्रेमचंद्र की यह रचना है। अब देखते हैं इसकी विधा क्या होगी। ऑप्शन दिए गए हैं उपन्यास, नाटक, कहानी या फिर निबंध। तो राइट आंसर बताइए क्या होगा। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है, उपन्यास। तो कायाकल्प उपन्यास विधा की रचना है और इसके लेखक मुंशी प्रेमचंद्र हैं।
इसी क्रम में बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, तेरी मेरी उसकी बात किसकी प्रसिद्ध रचना है? रचना का नाम है तेरी मेरी उसकी बात और बताना है यह किसकी रचना है। ऑप्शन देख लीजिए, नागार्जुन, इलाचंद जोशी, यशपाल और कमलेश्वर। तो इसमें से राइट आंसर बताना है कौन सा होगा, बताइए राइट आंसर क्या होगा। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है यशपाल। तेरी मेरी उसकी बात यह यशपाल जी की प्रसिद्ध रचना है। इसी क्रम में अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी रचना सही सुमेलित नहीं है? कुछ रचनाएँ दी हैं, उनके रचनाकार के नाम दिए हैं और आपको जो सही सुमेलित नहीं है वह बतानी है। ऑप्शन पहला है देखिए, एक सूनी नाव सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, युग्म जगदीश गुप्त, बोलने दो चीड़ को नरेश मेहता, तेरी मेरी उसकी बात राम नरेश त्रिपाठी। जो सही सुमेलित नहीं है वह बताना है और इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, जो कि सही सुमेलित नहीं है, यह यशपाल की रचना है, हम अभी पढ़ रहे हैं इसको। इसके अतिरिक्त जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं वह सब सही हैं। अगला प्रश्न है, सामर्थ्य और सीमा निम्न में से किसकी रचना है? सामर्थ्य और सीमा के लेखक का नाम आपको बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं महादेवी वर्मा, नरेश मेहता, भगवती चरण वर्मा और जसवंत सिंह। तो राइट आंसर बताइए क्या होगा। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है भगवती चरण वर्मा। सामर्थ्य और सीमा भगवती चरण वर्मा की प्रसिद्ध रचना है। अगला प्रश्न है, महाकाल के रचनाकार कौन हैं? महाकाल एक प्रसिद्ध रचना है और आपको इसके रचनाकार का नाम बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं अमृतलाल नागर, जगदीश गुप्त, यशपाल और राजेंद्र यादव। तो इसमें से राइट आंसर बताना है कि महाकाल की रचना इनमें से किसके द्वारा की गई है और इसके लिए जो राइट आंसर बनता है वह है ऑप्शन ए अमृतलाल नागर। महाकाल की रचना अमृतलाल नागर के द्वारा की गई है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? जो जोड़ा सही सुमेलित नहीं है वह आपको बताना है। चार जोड़े दिए गए हैं। देखिए इसमें आपका एक क्वेश्चन के साथ तीन और क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं इसका क्या बनता है। ऑप्शन में है नीम का पेड़ राही मासूम रजा, एशिया के दुर्लभ भूखंडों में सुरेंद्र वर्मा, देखना एक दिन नरेश मेहता, खूंटियों पर टंगे टंगे लोग सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। तो आपको बताना है कि कौन सा ऐसा है जो कि सुमेलित नहीं है, नहीं में आंसर देना है। और इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है, एशिया के दुर्लभ भूखंडों में यह रचना राहुल सांकृत्यायन की है और यह एक यात्रा वृत्तांत है। एशिया के दुर्लभ भूखंडों में राहुल सांकृत्यायन जी का एक यात्रा वृत्तांत है। बाकी जो ऑप्शन दिए गए हैं, नीम का पेड़ राही मासूम रजा की रचना है, देखना एक दिन नरेश मेहता की रचना है और खूंटियों पर टगे लोग सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की रचना है।
अगला प्रश्न है, सुखदा किसकी प्रसिद्ध रचना है? सुखदा के लेखक का नाम बताना है। ऑप्शन है यशपाल, अज्ञेय, जैनेन्द्र, मुक्तिबोध। तो इसके लिए राइट आंसर आपको सेलेक्ट करना है कि कौन सा राइट आंसर होगा। तो बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन सी जैनेन्द्र। सुखदा जैनेन्द्र की प्रसिद्ध रचना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, श्रृंगार विलास के रचनाकार हैं। श्रृंगार विलास के रचनाकार का नाम बताना है। ऑप्शन है कुलपति मिश्र, प्रताप नारायण मिश्र, देव और भूषण। तो बताइए कि श्रृंगार विलास के रचनाकार कौन है। ऑप्शन दिए गए हैं कुलपति मिश्र, प्रताप नारायण मिश्र, देव और भूषण। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रताप नारायण मिश्र। श्रृंगार विलास के रचनाकार प्रताप नारायण मिश्र हैं। इसी क्रम में अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कृपाकंद किसकी रचना है? कृपाकंद किसकी रचना है? कृपाकंद के लेखक का नाम बताना है। ऑप्शन है घनानंद, जसवंत सिंह, कवि वृंद और बोधा। तो राइट आंसर बताना है आपको। राइट आंसर बताइए क्या होगा। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए घनानंद। कृपाकंद जो रचना है वह घनानंद की रचना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, आदि हुता विधि माथे लिखा, अक्षर चारी चारी पढ़ें हम सिखा, देखन जगत चला सब जाई, एक वचन पर अमर रहाई। पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन में दिए गए हैं उस्मान, जायसी, कबीर और बिहारी। राइट आंसर आपको बताना है, तो बताइए कि राइट आंसर क्या होगा। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए उस्मान। यह पंक्ति उस्मान के द्वारा लिखी गई प्रसिद्ध पंक्ति है। अगला प्रश्न है, रामचंद्रिका किस भाषा में लिखी गई रचना है? रामचंद्रिका की भाषा बतानी है किस भाषा में लिखी गई है? खड़ी बोली में, ब्रज भाषा में, अवधी में या फिर हिंदी में? तो इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी ब्रजभाषा। रामचंद्रिका की, जो रामचंद्रिका रचना है केशवदास की रचना है, यह प्रसिद्ध रचना, और इसकी भाषा ब्रज है। यह एक महाकाव्य विधा की रचना है। इसी के साथ वीडियो एंड होती है। अगर आपको क्वेश्चन यूजफुल लगे हों तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।